हेलो गुड मॉनिंग जोहार मैं संज है और आप देख रहे हैं न्यू ज़ार केन चले जानते हैं आज की मुख्यों 25 बड़ी ख़ब रोको 3 जनवरी को सिक्छा मंतरी के आदेश से 8 जनवरी तक के लिए स्कूलों को बंद किया गया था अज सुमवाट से सभी अस्कूल खुलने वाले थे इसी बीच लगतार मौसम में आ रही गिरावट को देखतो हुए 5 जनवरी तक के अस्कूलों को 15 जनवरी तक बंद रखने का आदेश दिया गया है बतादे की वरतमान में राजिकी सभी जिलों का पारा 10 डिग्री सेलसेस नीचे हो गया है राची के कांके में तो पारा 1 डिग्री तक पहुँच गया है वही मेकलू असकी गंज में ओस की बूंदे भी जमने लगी है जारकन में बढ़ते ठंड को लेकर सिक्छामंत्री जगनात महतों ने पांचवी तक की कक्छाईं 15 जनवरी 2023 तक बंद रखने का फैसला किया है मौसम केंदर राजी की मानने तो राजी के उत्तर पस्सिमी भागों में कहीं कहीं सीतलहर चलने की संभावना जताई है वही अगामी 15 जनवरी तक राजी के सभी इस्थानों में सुभा में कोहरे या धुंद के बाद आसमान मुख्यता साफ रह सकता है इसके कारण मौसम सुस्क रहेगा नियोजन नीती को लेकर जमेम ने किया दावा रोजगार सरकार की प्रात्मिक्ता में परमुक बजट सत्र से पहले लिया चाएगा ठोश कदम रोजगार सरकार की प्रात्मिक्ता में सबसे उपर है ऐसे में नियोजन नीती को लेकर जो कुछ चल रहा है उसका हल जल्द निकाल लिया जाएगा बजट सत्र से पहले नियोजन नीती पर कुल ठोस निरनय ले लिया जाएगा युवाओं को इसके लिए चिंतित होने की ज़रुत नहीं है ये बाते जैमेम के महासचिव शुपरिमा भटाचार नी कही वे ये रविवार को ग्रीमंतरी अमित साह के चायबासा परवास को लेकर पत्रकारों से बात कर रहे थे धनबाद के तोबचांची बजार में बंबलास्ट बाइक की डिक्की में रखा था बं सब्जी बेच रही चार महलाओं समयत पांच घायल धनबाद के तोबचांची इस्तिद बजार में रविवार करी पौने तीन बजे बंबलास्ट हुआ इस हाथसे में 4 महलाओं समयत 5 लोग घायल हुए है सबी को धनबाद मेडिकल कॉलेज में इलाज के लिए लाय गया है प्रतक्ष दर्सों ने बता है कि एक व्यक्ती बायक की डिक्की में बम लेकर सबजी खरितने आया था इसी बीच डिक्की में बम फट गया बम फटने से सबजी बेच रही चार महलाई गंपी रूप से घायल हो गई एक सबजी खरितने आया व्यक्ती भी घायल हो गया सबी घायलों को धनबाद मेडिकल कॉलेज में भरती करा गया है इस हाथ से की जानकारी मिलते है पुलिस मौके पर पहुँचकर घटनास्तल को सिल कर दिया है और पुलिस आगे की कारवाई में जुट गई है जार्खन की अधिवक्ताओं का कारिबहिसकार 10 जनवरी तक जार्खन में अधिवक्ताओं का कारिर बहिसकार 10 जनवरी तक चलेगा जार्खन अस्टेट बार काउंसिल के आवाहन पर सुकुरवार से चल रहे कारिर बहिसकार को आगे बढ़ाय गया है अब 10 जनवरी की साम अस्टेट बार काउंसिल की बाठक में आगे की रन नितीत होगी कार बहिसकार को लेकर काउंसिल के सदस संजय विद्रोही और एके रसीदी ने बता है कि मंगलवार तक राज्य के अधिवक्ता न्याई कारे से फिलाल दो रहेंगे उनका कहना है कि मुख्यमंत्री द्वारा अधिवक्ताओं के हितों को लेकर एक पक्ष्य घोशना की गई है लेकिन मुख्यमंत्री द्वारा की गई घोशना के बारे में किसी तरह की कोई जानकारी अस्टेट बार काउंसिल को नहीं है या समा चार पत्रों में ही दिख रहा है गोशना के संबंद में कहा गया है कि मोकेमंत्री को एक निर्धारित समय सीमा में इसे लागू करने का समय दिया जाना चाहिए था ताकि अधिवक्ताओं को उनकी गोशनाओं पर विश्वासों मालूम हो कि अधिवक्ताओं की कल्यान के लिए दस जनवरी तक नियाए कारे में अधिवक्ताओं को दूर रहने को कहा गया है ताकि कोट फीस वापसी को लेकर सरकार परतवाओ बनाने का निरने लिया गया है पारसनात को लेकर आधिवासियों ने जारी किया 10 जनवरी के कारिकरम का पोश्टर जैन समाच को अतिकर्मन कारी बताया पारसनात पर किसका एक अधिकार रहेगा जैन धर्मियों या आधिवासियों का क्या सरकार कुछ ऐसा रास्ता निकाल पाएगी कि दोनों धर्मों के परास्तनाद पर अतिकर्मन कारी बतातो हुए वहां से भागिने की चेताउनी दी है पोश्टर के तेवर बता रहे हैं कि अब इस मामले में आदिवासी पीछे हटने वाले नहीं हैं आदिवासी समाज के लोग 10 जनवरी खो जारकन सहित पूरे देश से लाखों की संख्या में परास्तनाद पहुँचने का दावा कर रहे हैं इधर आदिवासी सेंगल अभ्यान ने पहले से ही परास्तनाद को लेकर अपना आंदोलन का आगाज कर दिया है खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपस रिक्वेस्ट है कि अगर आप चानल को सस्क्राइब नहीं की है तो प्लीज चानल को सस्क्राइब करके बैल अकन प्रेस कर दे जिससे आपको जारकन की हर शोटी बड़ी खबर का अबडेट आप तक पहुंसता रहे चलिए बढ़ जीतन राम मांची ने कहा है कि अगर दानिस दोश मुक्तो हो जाएंगे तो उनको फिर से पार्टी में जगा मिल जाएगी मालूम हो सुस्मा बड़ाई को 13 दिसंबर 2022 को राची के अरगुडा थाना चित्र इस्थित सहाजनन चौंक के समीब गोली मार दी गई थी इस गोली राश्टर पिता महात्मा गांधी ने दिया राजिपाल खादी केवल वस्त्र या एक उत्पाद नहीं बलकि एक विचार है जिससे राश्टर पिता महात्मा गांधी ने दिया है ये बाती राची के मुरहबादी में 8 जनवरी रभिवार को राश्टर खादी एवं सरस महात इस दुरान राजिपाल ने कहा है कि देश की आजादी की आंदुलन में खादी का महत्वपून योगदान रहा है। इस दुर घटना में दो योगदान रहा है। इस दुरान रहा है। नौकरी नहीं तो राजनीती से सन्यास वाली हेमंतु सोरेन की घोशना का क्या हुआ बाबुलाल मरांडी भाजवा विधायक दल के नेता बाबुलाल मरांडी ने मुक्यमंतुरी हेमंतु सोरेन पर एक बर फिर निसाना साधा है उन्होंने रविवार को ट्वीटर पर जनता से किये गए CM के वादों की याद दिलाया अपने ट्वीट के साथ उन्होंने CM हेमंतु सुरेन के 2019 के विधान सभाच नौ से पहले हेमंतु सुरेन के किये गए एक ट्वीट को भी शेयर किया है मरांडी ने ट्वीट कर लिखा है कि ना राज्य में 5 लाग नौकरी मिली ना बेरोजगारों को भथता और ना ही खुले आम नौकरी नहीं तो राजनीती से सन्यास लेने की खोशना करने वाले मुखमंत्री का इस्थिपाया आखिर मुखमंत्री बिना नियोजनीती के राज्य के युवाओं को कैसे नौकरी देंगे इसके साथ उन्होंने सियम हिमंतो सोरेन के एक ट्वीट को भी साजा किया हजारी बाग के जर्पो गाउं में दम घुटने से बुजर्ग पति पतनी की मौत जीले के टाटी जर्या प्रखन और इचाग थाना चितर के जर्पो गाउं में रभिवार की सुभा दम घुटने से बुजर्ग दम पति की मौतो गई ग्रामिनों के मुताबिक 65 वर्सी बिशुन महतो और 60 वर्सी उनकी पतनी गुलवा देवी ठंड से बचने के लिए कमरे में कोईले का चूला जला कर सनिवार रात सोई हुए थे रभिवार की सुभा दोनों को मृत्त पाए गया आसपास के लोगों ने बता है कि रभिवार सुभा नौ बजे तक बिशुन महतो के घर का दर्वाजा नहीं खुला घर की बकरियां चिलाने लगी जिससे अगल बगल के लोगों ने उसके घर में जा कर देखा तो घर का दर्वाजा बन था इसके बाद गिरामिनों ने दर्वाजा तोड़कर अंदर देखा तो पूरे कमरे में कोईले का धुमा भरा हुआ था और बुजुग दमपती का शौव पलंग पर पड़ा हुआ था वही पास में कोईले का चुला भी पड़ा हुआ था असंका जताए जा रही है कि कमरे में चुले का धुमा भर गया इस वज़ा से दोनों का दम घुड़ गया और उनकी मौत हो गई जारपों में केवल मिर्तक दोनों पति-पतनी ही रहते थे राजिव लोचन बखसी फिर बनाए गे PRD निदिशक भारतियो वन सेवा के अधिकारी राजिव लोचन बखसी फिर सुचना एवं जनसंपर विभाग के निदिशक बनाए इस संबन में कारमिक विभागने अधिसूचना जारी कर दी है दरसल वे वेटिंग फूर फोस्टिंग पर चल रहे थे इनकी सेवा अगले आदेश तक वन एवं पारोरेन विभाग से सूचना एवं जन संपर्क विभाग में ले ली गई है बतादे की पूरो में भी राजू लोचन बक्सी पियाडी निदेशक की रूप में कारी कर चुके हैं तब आदिवासी कल्लान आयुक्त रहे मुकेस कुमार को स्री कृष्ण लोग प्रसासन संस्थान के साथ पियाडी का अत्रिक्त परभार दिया गया था अब 28 दिनों के समापन समारों का आयुचन रभी वायर को किया गया समापन समारों में मोकेमंतरी हमंतू सोरेन की पतनी कल्पना सोरेन पहुँची थी इस दोरान उन्होंने विविंग अस्टौलों में घूम घूम कर खादी से जोडे उतपादों की जानकारी लै। कॉंग्रेस कमीटी के तीन नेताओं आलोक दूबे लालकिसोर नाथ सहदेव राजस गुपता सहित पांच नेताओं को छे साल के लिए पार्टी से निस्कासित करने की अनुसंसा की गई है ये अनुसंसा जारकन प्रदेश कॉंग्रेस अनुसासन समयती ने की है अनुसंसा पर परभारी अविनास पांडे और प्रदेश अध्धक्ष राजश ठाकुर को की गई है पार्टी मोख्याले में रविवार को अनुसासन समयती की बैठक में या फैसला लिया गया जिहने निसकासित करने की अनुसंसा की गई है उनमें सादू सरनकोप सुनिल सिंग भी शामिल हैं इन नेताओं को निसकासित करने का अंतिम फासला अब परभारी और अध्धक्ष लेंगे बैठक की बात समयती की अध्धक्ष ब्रेजियंदर सिंग ने बता है कि प्रदेश नेतित्व के खिलाब बयान बाजी और अनुसासन हिंता करने वाले साथ नेताओं को 14 दिन पह करवाई समाप्त कर दी गई वही अन्य पांच नेताओं ने अनुसासन समयती को कोई जवाब नहीं भेजा इससे देखते हुए इनके खिलाब कारवाई की पहल की गई जवाब नहीं देने वाले इन पांच नेताओं को अगले 6 साल के लिए पार्टी से निशकासित करने के की गई है सरोजनी लकडा के निर्देश पर रांची जिला केल पददिकारी संजीत कुमार ने सभी खिलाणियों को शुब कामनाई देतो हुए रांची एरपोर्ट शरवाना किया पारा सिक्षको की आकलन परिचा 10 फरोली तक बढ़ने के संकेत करा गया है इस आवेदन प्रिक्रिया में कए सिक्षक छूट गए थे अब तिती बढ़ने के स्थिती में उन्हें भी आवेदन भरने का मौका मिल पाएगा दरसल जार्खन प्रदेश समुदाइक शायक अध्यापक संके प्रदेश अध्धक्ष विनोध बिहारी महतू प्रदेश संगठन मंतरी सुनिल कुमार पांडे पूर्वी शिंग्भूम के जिला अध्धक सुमेत तिवारी बाल गोविंद महतो ने शनिवार को शुबे के सि चा मंतरी को नौवर्स की बढ़ाई दी इसकी बाद आकलन पर इचा किती थी दस फरवरी तक बढ़ाने की बात रखी गई मंतरी ने आगरा को मान लिया अब जो शायक अध्यापक आकलन फॉर्म नहीं भार पाए हैं वे अब फॉर्म भार सकेंगे साथी विश्रंगती का भ त्यार होगा डाटा राजधनी राची में एन दिनों चोर गिरो शकरी हैं हर दिन लगभग 6 चोरी के मामले सामने आते हैं आकड़े बताते हैं कि राजधनी में साल 2022 में कुल 200 चोरी की घटनाए हुई थी ऐसे में आप समाझ सकते हैं कि चोर राजधनी की पुलिस के लिए क गठन किया गया है टीम में सामिल पुलिस कर्मियों को निर्देश दिया गया है कि वे हर तरह के चोरों के शाथ साथ चैन जपटमारी पर्स जपटमारी मोबाइल जपटमारी और मोबाइल चोरी के मामले की अलग अलग रजिस्टर तयार करे रजिस्टर में जो है आदतन चोर पूछ ताच की जा सकती है ग्रहांकों को ठकने के लिए अन्य हत्कंडे भी अपनाए जाते थे गरपतार अपराधियों का नाम असरफ अंसारी, ताजमूल अंसारी, मनुच मंडल, सेखर मंडल हैं पुलीस ने इनके पास से 18 मबाइल, 18 फर्दी सीम और 3 एटियम कार्ड जब्त की है चत्रा में ड्रग पैडलर्स पर पुलीसिया सिकंजा, ब्राउन सुगर के साथ चार गिरपतार, जिला में सक्रिय ड्रग पैडलर्स के खिलाब पुलीस लगतार सिकंजा का सरही है चत्रा पुलिस लगतार तसकरों को दबोच कर तसकरी के चैन को तोड़ने में जुटी है इसी कड़ी में चत्रा पुलिस ने एक बार फिर ब्राउन सुगर तसकर गिरों के खिलाप एक और बड़ी काररवाई की है जिसमें पर्तिबंधित ब्राउन सुगर की खेप के साथ चार तसकरों को गरपतार किया गया है इस काररवाई में तसकरों की गरपतारी के साथ ब्राउन सुगर की खरित बिक्री को लेकर तसकरो द्वारा एकत्रित सैंपलिंग का 5.42 ग्राम ब्राउन सुगर तसकरी में परियोगत विभीन कमपनियों के चार मबाइल फोन और मोटर साइकल को भी जप्त किया गया है गुमला के घागरा थाना चेतर के गाउं में जंगली हाथियों का उत्पात आधा दर्जन से अधी घरों को किया च्छतिग्रस्थ जिले के घागरा थाना चेतर के रुकी पंचायत के ग्रामिन पिछले दो दिन से जंगली हाथियों के उतपात से परिशान हैं ग्रामिन हाथियों के भाई से रत जगा करने को विवस हैं जंगली हांथियों के जुन्ट के डर से ग्रामिन अपना घर छोड़के ठंड में खेत में रात गुजानने को विवस हैं एकतरब ग्रामिन हाथियों के भई से मारे मारे फिर रहें वही वनविभाग की और सी अब तक हाथियों को खधरने के लिए कोई पहल नहीं की गई है जिसे ग्रामिनों में वन्विभाग के प्रती काफी रो से गुमला जिला के घागरा थाना छेतर के रुकी पंचायत के कई गाउं में जंगली हाथियों ने दूसरे दिन भी आठ घरों को छतिग्रस्त कर दिया ग्रामिनों के अनुशार साम के बाद गजरात का जुण घाउं में परवेश कर जाता है और जम कर उतपात मचाया है इस कारण ग्रामिनों में दासत है ग्रामिनों के अनुशार जुण में करीब 25 हाथि हैं घटना सनिवार रात 9 बजे की है ADC के नेतुतों में जहाज हाथसे की जाज करने पहुँची टीम, कमपनी के कर्मियों से घंटों पोचताच, जिले के ADC विनएकुमार मिसरा के नेतुतों में SDO राहुल जी, आनन्द जी, DMO, विभूती कुमार और DTO, शंतोष कुमारगर्ग सहिब गंच मनिहारी के बीच, गंगापूल बना रही कमपनी दिले बिल्ड कॉन के जहाज हाथसा मामले की जाज करने पहुँचे, घटनास्थल पर पहुँचकर अधिकारियों ने जहाज के शंचालक से पूछताज की, साथी जो है DBL कमपनी के कास्टिंग याड ओफिस में पहुँचकर घंटो कागजी प्रक्रिया पूरी की, इस दुरान अधिकारियों ने जिस ट्रक का टायर फट जाने से दुरगटना हुआ था, उस ट्रक की भी जाज की, इस दुरान अधिकार विधयक खुले की राजिपाल रमेस बैस ने अटोरनी जनरल सिमागी सलहा झारकन की राजिपाल रमेस बैस ने हेमंत सरकार द्वारा आरक्षन का दारा बढ़ाने वाले विधयक को लेकर अर्टोर्नी जनरल से सल्हा मागी है 36 गड़ के मोखेमंतरी भुपेश बागिल ने इसकी जानकारी सोचल मेडिया में दी है उन्होंने लिखा जारकन विधान सभा द्वारा आरक्षन का कुल परतीसत 50 से 77 किये जाने का अनुमोधन किया गया जिसे वहां की राजिपाल द्वारा आटोर्नी जनरल को उनके अभिमाद के लिए भेजा गया है बीते 11 नौमबर को जारकन विधान सभा से जारकन में सरकारी पदो और सेवाओं की रिक्तियों में आरक्षन संसोधन विधयक 2022 पारित हुआ था इसमें ST, SC, EBC, OBC और आर्थिक रुप से कमजोर वर के लिए सरकारी नौकरियों में आरक्षन का कोटा वर्तमान 60% से बढ़ा कर 77% किया गया है विधयक को हेमंत सरकार सविधान की नौवी अनुसूची में सामिल करना चाहती है इससे लेकर विधयक को राज़िपाल रमेस बैश को भीजा गया है राज़िपाल इस बाबत अटोर्नी जनरल से शलहा मांगी है तो ये थी आज की जहारकन के टॉप बड़ी खबरे इसी तरह जहारकन की हर चोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप मारे चानल न्यूज जहारकन चानल को सब्सक्राइब करके बैल आकन प्रेस करतेजे जिससे आपको जहारकन की हर चोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे तो आज के लिए बस इतना ही हमें दीज़े इजादत फिर मिलते हैं नेक्स न्यूज में